हेलो दोस्तों ये पर्थी लेखन संके 11 है गती 100 रहेगी स्टार्ट करता हूँ मैं स्टार्ट भाईयो आखिरकार एक लंबे संघर्ष के बाद जो की मुख्य रूप से अहिंसात्मक था और जिसका नेतर्त्व ऐसे विलक्षण व्यक्ति ने किया जो अहिंसा और सत्य को इस्वर का प्रयाय मानता था परन्तु स्वतंत्रता के किनारे पहुचने के अंतिम चरण में भारत को खून की नदी में से होकर गुजरना पड़ा और यह नदी भारतियों ने ही खोदी थी तथा इसमें भारतियों का ही खून बह रहा था अभूत प्रूर पैमाने पर लोगों का निस्क्रमण हुआ पुरुसों, इस्तरियों, बच्चों, बूढ़ों, बिमारों समेत एक करोड व्यक्ती जिनके सरीरों से खून चूकर भारत की भूमी तक को रंग रहा था भारत के एक ओर से दूसरी ओर गए, उन्होंने अपने पीछे ना केवल मकान और जमीने छोड़ी बलकि अपने घर के वेक्तियों के मिरत सरीर भी छोड़े स्वतंत्र भारत के किनारे तक पहुँचने के लिए देश को यह मुल्य चुकाना पड़ा और वह दो प्रभुता संपन राष्टों भारत और पाकिस्तान में विभाजित हो गया यह 15 अगस्त 1947 की बात है कॉंग्रेस ने जो वास्त्रिक रूप से 1885 से भारत की राष्ट्यवारी थी हमेशा भारत की एक राजनीतिक इकाई के रूप में संकल्पना की थी कॉंग्रेस को अंत में भारत का विभाजन स्विकार करना पड़ा वैसे तो यह स्विक्रिती सहमती से दी गई थी परन्तु वास्त्रिक रूप में देखा जाए तो यह ब्रिटिस सासको द्वारा पिछले कई दसकों से उत्पन की गई परिस्तीतियों के दबाव के कारण था फूट डालो और राज करो की नीती पहले पहल अलीगड मुस्लिम कालेज की इस्थापना के साथ सुरू की गई एक दूसरे के बाद आने वाले तीन ब्रिटिस प्रिंस्पलों ने प्रत्थक्ता का विचार मुस्लिम नेताओ और चात्रों के मन पर बैठाया सरसयद एहमद को विभाजन मुलक विचारों को फैलाने के लिए उनसे हर परकार की मदद मिली हम ये नहीं कहेंगे कि इसमें हिंदूों का कोई दोस नहीं था जो मुसल्मानों से समाजिक इस्तर पर अलगाओ बनाये रखते थे और आर्थिक दृष्टी से उनका सोसर करते थे अलिगड कालिज के अधिकारियों को अपने उद्देश्य की पूर्ती के लिए उपजाओ भूमी मिली यह सब कुछ पिछली सताबदी के अंतिम वर्सों में हुआ इन्होंने सोस समझ कर राष्टिय मुसल्मानों की उपेक्छा करने की नीती अपनाई 1947 में कांग्रेस के पास विवाजन स्विकार करने के सिवा कोई विकल्प नहीं था विशेश कर गंभीर साम्प्रदाइक जगडों के कारण जो की ग्रह युद का रूप धारण कर रहे थे जिन्ना ने ये सुझाओ भी दिया की साम्प्रदाइक अधार पर अबादी की अदला बदली की जाए सायद ये बहतर समधान होता क्योंकि इस से सायद वे कुरूर कृत्ते ना होते जो बहुत लंबे काल तक पडोस में रहने वालों के साथ उनके पडोसियों ने किये प्रिवाजन को स्विकार करते हुए कॉंग्रेस ने 15 जून 1947 को दिल्ली में एक प्रस्ताव पास किया जिसमें अंतिम बार भारत की मूल भूत एकता का आगरह किया गया था इसमें कहा गया था पिछली दो पीडियों के स्रम और बलिदान की नहीं बलकि भारत का विस्तृत वित्यास और परंपरा भी इस मूल भूत एकता की साक्षी है स्टाप